सत्रह जुलाई को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव को लेकर सरगर्मियां बढ़ती जा रही हैं। सभी पार्टियां अपने उम्मीदवारों पर जोर दे रही हैं और इस बीच shivsena ने नया दांव खेलने की कोशिश की है। shivsena का कहना है कि अगर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत देश के राष्ट्रपति नहीं बनते हैं तो एस एस स्वामीनाथन को इस पद पर लाया जाए। bjp अध्यक्ष अमित शाह शुक्रवार से महाराष्ट्र के तीन दिवसीय दौरे पर हैं। उनकी इस दौरान shivsena सुप्रीमो उद्धव ठाकरे से मुलाकात संभव है। मीटिंग में shivsena एम एस स्वामीनाथन की उम्मीदवारी पर चर्चा कर सकती है। दरअसल shivsena के इस कदम को नया दांव इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इससे पहले उसने आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की उम्मीदवारी का समर्थन किया था। हालांकि खुद भागवत ने इस तरह की किसी भी संभावना को खारिज कर दिया। माना जा रहा है कि bjp अध्यक्ष की उद्धव से मुलाकात राष्ट्रपति चुनाव के संदर्भ में हो सकती है, क्योंकि shivsena ने पहले से इस मसले पर स्वतंत्र रुख रखने की धमकी दी है। इस संबंध में bjp के एक वरिष्ठ नेता ने कहा, हमें shivsena के वोट मिलने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय पार्टी एक ऐसे उम्मीदवार के खिलाफ वोट करना नहीं चाहेगी जिसके अगला राष्ट्रपति बनने की प्रबल संभावना है। महाराष्ट्र में shivsena और bjp के बीच संघर्ष के कारण दोनों हिंदुत्व पार्टियों के बीच रिश्ते लंबे समय से तनावपूर्ण हैं। shivsena का राष्ट्रपति चुनाव में bjp के उम्मीदवार के खिलाफ वोट देने का इतिहास भी रहा है। Team Indilinks.